हेलो गाइस, क्या आप भी trading स्टार्ट करना चाहते हो? trading एक ऐसा प्रोफेशन है जो आजकल हर किसी को अट्रैक्ट कर रहा है। चाहे आप एक स्टूडेंट हो, चाहे आप एक ऑफिस में जॉब करते हो या फिर आप कोई बिजनेस करते हो, हर कोई trading प्रोफेशन में आना चाहता है बिकॉज सबको लगता है कि यहाँ पर पैसे बनाना बहुत आसान है, जो कि रियलिटी है। अगर आप ढंग से सीख लेते हो तो वाकई में trading se paise kamana बहुत आसान है। तो अगर आप भी trading स्टार्ट करना चाहते हो तो आपके माइंड में ये ज़रूर आया होगा कि कौन से प्लेटफॉर्म से शुरू करें, क्योंकि जब बात आती है trading की तो मार्केट में बहुत सारे ऐसे प्लेटफॉर्म हैं, बहुत सारे एप्लीकेशन हैं जो आपको trading की फैसिलिटी प्रोवाइड करते हैं, बट एक बिगिनर को नहीं पता होता है कि कौन सा प्लेटफॉर्म बढ़िया है, कहाँ पर हमारी कम फीस लगेगी, किसका इंटरफेस ईजी है, कहाँ पर ट्रेड करना आसान होगा और कौन सा एप्लीकेशन ट्रस्ट करने लायक है। तो आपके इन सभी डाउट्स को इस video में मैं दूर करने वाला हूं। मैं आपको बेस्ट प्लेटफॉर्म बताने वाला हूं trading के लिए। अब मेरे अकॉर्डिंग best trading platform वही है जिसका user interface easy to use हो, एक बिगिनर को समझ आने चाहिए सारे features. Second thing, platform reliable और trustworthy होना चाहिए। थर्ड थिंग, trading के दौरान जो हमारी trading फीस या फिर ब्रोकरेज फीस लगती है वो कम से कम होनी चाहिए, बिकॉज उसे हमें लॉन्ग टर्म में हमेशा के लिए पे करना होता है और वो अगर ज़्यादा होगी तो हमारा लॉन्ग टर्म में नुकसान होगा। तो इन सभी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए मैं आपको बेस्ट प्लेटफॉर्म सजेस्ट करने वाला हूं जिनका मैं यूज पिछले तीन सालों से कर रहा हूं trading के लिए। तो चलिए आपके ज़्यादा टाइम को वेस्ट ना करते हुए जल्दी से बताते हैं आपको कौन से हैं वो प्लेटफॉर्म्स। तो सबसे पहले मैं बता दूं, ये video कोई पेड प्रमोशन नहीं है, मैं अपने एक्सपीरियंस के बिहाफ पे आपको बताने वाला हूं कि कौन सा प्लेटफॉर्म है trading के लिए सबसे बढ़िया 2023 के अंदर। तो देखो यार, trading के भी कई सारे टाइप्स होते हैं। बहुत सारे लोग stock market में trading करते हैं, बहुत सारे लोग cryptocurrency market में trading करते हैं, बहुत सारे लोग फॉरेक्स मार्केट में ट्रेड करते हैं। अब ये आप पे डिपेंड करता है कि आप कौन से मार्केट में trading करना चाहते हो। जनरली stock market की जो टाइमिंग होती है वो Monday to Friday nine A M to three P M के बीच में होती है। एंड इस टाइमिंग के बीच में जो लोग जॉब करते हैं या फिर जिन लोग का बिजनेस है जो सुबह से लेकर शाम तक बिजी रहते हैं, वो लोग ट्रेड नहीं कर पाते। तो अगर आप मंडे टू फ्राइडे फ्री रहते हो trading के लिए तो आप stock market में ट्रेड कर सकते हो। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप cryptocurrency market में भी ट्रेड कर सकते हो, because cryptocurrency market twenty four seven open रहता है। तो चलिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं stock market के लिए सबसे बेस्ट एप्लीकेशन कौन सा है, बिकॉज मैक्सिमम लोग stock market में ही trading करना चाहते होंगे। तो stock market के लिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा Angel One app. Angel One India का ओल्डेस्ट Broker है जो कि 1987 में स्टैब्लिश हुआ था और तब से लेकर आज तक एंजल वन के प्लेटफॉर्म पे कभी भी कोई इशू नहीं आया है trading को लेकर। यहाँ पर आपको trading के लिए बेस्ट सर्विसेज मिलती हैं। सबसे अच्छी बात एंजल वन प्लेटफॉर्म की जो मुझे लगती है वो है इनका यूजर इंटरफेस। अगर आप एक बिगिनर हो, आपको ज़्यादा पता नहीं है, तो सीखने में आपके लिए एंजल वन का प्लेटफॉर्म बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। बहुत ईजी यूआई है, बहुत सारे फीचर्स आपको इजीली समझ में आ जाएंगे। एंड एंजल वन पर जो आपकी trading या ब्रोकरेज फीस लगती है वो भी बाकी प्लेटफॉर्म के कंपैरिजन में बहुत कम लगती है। फ्लैट ट्वेंटी रुपीज आपको पर ऑर्डर देना पड़ता है एंजल वन के प्लेटफॉर्म पे, जो कि कंपैरेटिवली बहुत कम है अदर प्लेटफॉर्म से।
एंड इस टाइम पे एंजल वन में आप फ्री में अपना डीमैट और trading अकाउंट ओपन कर सकते हो। आपको कोई भी अकाउंट ओपनिंग चार्जेस नहीं देने हैं, साथ ही साथ किसी भी तरीके का अकाउंट मेंटेनेंस चार्जेस भी एंजल वन आपसे नहीं लेता है। एंड पिछले तीन सालों से मैं एंजल वन का यूज कर रहा हूँ, आज तक मुझे कभी कोई इश्यू नहीं आया है। तो हाँ, आप अपनी stock market की जर्नी एंजल वन एप्लीकेशन के साथ शुरू कर सकते हो। ये प्लेटफॉर्म आपको कभी भी डिसअपॉइंट नहीं करेगा। इसका रेफरल लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहां से जाके आप अपना अकाउंट ओपन कर सकते हो। आपको यहाँ पर कोई भी अकाउंट ओपनिंग चार्जेस नहीं लगेंगे इस टाइम पे। अब बात करते हैं cryptocurrency market में अगर आपको ट्रेड करना है तो बेस्ट प्लेटफॉर्म आपके लिए कौन सा रहेगा, क्योंकि cryptocurrency market 24/7 ऑन रहता है और बहुत सारे लोग क्रिप्टो मार्केट में ट्रेड करना पसंद करते हैं। इसके भी बहुत सारे एडवांटेजेस हैं, तो आपको भी क्रिप्टो मार्केट में ट्राई करना चाहिए। एंड बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो stock market में भी ट्रेड करते हैं और क्रिप्टो मार्केट में भी ट्रेड करते हैं, क्योंकि trading का कॉन्सेप्ट सेम होता है। टेक्निकल एनालिसिस आप सीखोगे तो वो दोनों जगह काम आएगा। cryptocurrency market में trading करने के लिए मैं यूज करता हूं वर्ल्ड का नंबर वन एक्सचेंज, जी हाँ, बाइनेंस। बाइनेंस वर्ल्ड का नंबर वन एक्सचेंज है, जहां पर सबसे ज्यादा यूजर्स हैं, सबसे ज्यादा trading वॉल्यूम है और सबसे ज्यादा trading के फीचर्स भी ऑफर करता है बाइनेंस। ऑलमोस्ट हर एक trading का फीचर आपको बाइनेंस के अंदर मिल जाएगा। साथ ही साथ इन्वेस्टमेंट के थ्रू जितने भी पैसे कमाने के ऑप्शन है वो सारे बाइनेंस आपको ऑफर करता है। बाइनेंस प्लेटफॉर्म की सबसे अच्छी बात यह है कि यहाँ पर आपको एक ही प्लेटफॉर्म पे सारे फीचर्स मिल जाते हैं। इसके अलावा बाइनेंस की जो trading फीस है वो भी काफी कम है अदर एक्सचेंजेस की कंपैरिजन में, इसीलिए ये नंबर वन है। ऐसे ही कोई एक्सचेंज नंबर वन पे नहीं पहुंचता। तो अगर आप क्रिप्टो मार्केट में भी इंटरेस्टेड हो trading करने के लिए तो इस पे भी आप अपना अकाउंट ओपन कर सकते हो। इसका भी रेफरल लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, जाके आप साइन अप कर लेना। साइन अप करना बहुत आसान है, आपको अपनी बेसिक केवाईसी डिटेल्स प्रोवाइड करनी है, आपका अकाउंट यहाँ पे ओपन हो जाएगा। अब सबसे अच्छी बात यह है कि अगर आप एक बिगिनर हो, आपको पता नहीं है कि इन दोनों प्लेटफॉर्म पे कैसे trading करनी है, कैसे इन्वेस्टमेंट करनी है, कैसे अकाउंट ओपन करना है, तो सारी वीडियोस आपको इसी चैनल पे मिल जाएंगी। मैंने ऑलमोस्ट हर एक Topic को कवर कर रखा है अपने इस चैनल पे। बात करें stock market की तो आपको intraday trading, option trading, normal investment, mutual fund, IPOs, सारी वीडियोस आपको मेरे चैनल पे मिल जाएंगी stock market से रिलेटेड। और वहीं पर अगर हम बात करें cryptocurrency trading से रिलेटेड तो आपको spot trading, future trading, margin trading, option trading या फिर नॉर्मल स्पॉट इन्वेस्टमेंट, स्टेकिंग, पैसे कैसे डिपॉजिट करने हैं, विड्रॉ कैसे करना है, पैसे कैसे कमाने हैं, सब तरीके की वीडियोस आपको इसी चैनल पे मिल जाएंगी जो कि आप देख सकते हो। share market की अलग प्लेलिस्ट है और cryptocurrency market की अलग प्लेलिस्ट है, दोनों को आप वॉच कर सकते हो। तो जाइए अपना अकाउंट ओपन करिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स दोनों में मिल जाएगा, वहां से जाके आप ओपन कर लीजिए। बाकी अगर आपको कोई प्रॉब्लम आता है तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछना, मैं आपको जरूर रिप्लाई करूंगा। I hope guys आपको ये video पसंद आया होगा। अगर आपको ये video अच्छा लगा हो तो लाइक कर दो, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लो। मिलते हैं गाइस नेक्स्ट video में, तब तक के लिए good bye and take care.